तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे होंगे। गाइज अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हो। अपलोड करते टाइम जो होता है आपके शॉर्ट वीडियोस पर जो व्यूज है 10, 20, 30 इस तरह से जो है से आपके शॉर्ट वीडियोस पर व्यूज मिल जाता है और बाद में वो भी व्यूज आना आपके शॉर्ट वीडियोस पे बंद हो जाता है। यानी किस कारण से जो है से आपके शॉर्ट वीडियोस पे बंद हो जाता है। तो आज मैं एक तरीका बताऊंगा, अगर आप अपने शॉर्ट वीडियोस पर वो सेटिंग अगर आप कर लेते हो तो मैं 100% मैं गारंटी देता हूं कि आपके शॉर्ट वीडियोस पर व्यूज बिल्कुल नहीं रुकेगा। तो चलिए आइए वीडियो को करते हैं शुरू। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। तो चलिए यहाँ पे यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने जो है यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, मैं एक सही तरीके से जो है से आपको मैं बताऊंगा कि कैसे जो है से आपको शॉर्ट वीडियो को सही तरीके से कैसे आप अपलोड करें ताकि आपके शॉर्ट वीडियोस पर व्यूज़ नहीं रुके। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। जो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे create a short, upload a video, go live, create a post. Create आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्रिएट अ शॉर्ट पर। आपको आप चाहे तो यहाँ पे अपलोड अ वीडियो, अगर आप लॉन्ग वीडियो से अगर आप काट के अपने शॉर्ट वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपलोड अ वीडियो पर क्लिक करके आपको वहाँ पर मिल जाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक करना है। चलिए यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ऊपर देखिए यहाँ पे 15 सेकेंड यहाँ पे शो कर रहा है। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या होगा, आपकी जो शॉर्ट वीडियो रहेगा वो 60 सेकंड का हो जाएगा। आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो 60 सेकंड का हो जाएगा, यहाँ पे देखिए नीचे आपको शो कर रहा है अपनी कहाँ पे जो है अपनी शॉर्ट वीडियो बना करके रखे हुए हैं, आपको यहाँ पे शो कर रहा है। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जिस वीडियो को आपको अपने शॉर्ट वीडियोस में अपलोड करना है तो आपको क्या करना है, उसको आपको सिलेक्ट करना है। चलिए एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हैं, शॉर्ट वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे 60 सेकंड का जो है शॉर्ट वीडियो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। आपको क्या करना है, यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। तो डन पे क्लिक करने के बाद ये जो है थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है। तो चलिए यहाँ पे वेट कर लेते हैं। यहाँ पर जो है आपको यहाँ पे जो है से राइट बटन एक सही का आपको एक तीर आपको नज़र आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर एक फिर से आपको नेक्स्ट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। आपको क्या करना है, इस नेक्स्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे कैप्शन your short, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, इस शॉर्ट वीडियो का आपको यहाँ पे टाइटल देना है। लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अपने शॉर्ट वीडियोस को अपलोड करते हैं और उसके बाद जो है से यहाँ पे अपने टाइटल डालते हैं। इसी कारण से जो है से आपके शॉर्ट वीडियोस पर जो व्यूज है वो 10-20 इस तरह से मिलता है, बाद में वो भी व्यूज आना आपके शॉर्ट वीडियोस पर बंद हो जाता है। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपने शॉर्ट वीडियो का टाइटल देना है। तो आपको हमेशा मन में रहता है कि टाइटल डाले कहाँ से, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। मैं एक तरीका बताऊंगा, आप चाहे तो यूट्यूब से ही अपने इस शॉर्ट वीडियो का जो टाइटल डाल सकते हो, नहीं तो आपको क्या करना, अपने दिमाग से डालना है कि ताकि लोग, अगर आप यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस पर अगर टाइटल डालते हो तभी तो लोग यूट्यूब पे सर्च करके आपको यहाँ पे शॉर्ट वीडियो अगर सर्च में लिस्ट में आएगा तो आपके शॉर्ट वीडियोस जो व्यू जो है वो भर के आएंगे। आपको क्या करना है, इस पर शॉर्ट वीडियोस को सबसे पहले तो आपको टाइटल डालना है। तो यह मैंने जो है ये जो शॉर्ट वीडियो है कि पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइटल डालने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी टाइटल अपने दिमाग में सोचना है कि किस तरह से जो है से हम यहाँ पे टाइटल डालें कि ताकि यूट्यूब पे सर्च लिस्ट में आ जाए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डालना है। ये जो मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया था कि मोबाइल स्पीड कैसे बढ़ाएं, तो यहाँ पे लिखते हैं मोबाइल स्पीड कैसे बढ़ाएं। ये जो है एक यहाँ पे जो है से टाइटल यहाँ पे डाल दिया। आपको क्या करना है, यहाँ ही पर आपको टाइटल में ही आपको हैशटैग लगाना है। हैशटैग लगाएंगे तभी आपकी जो शॉर्ट वीडियो का जो व्यूज है वो नहीं रुकेगा। आपको कैसे शॉर्ट यहाँ पे जो है सर हैशटैग लगाना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे हैश देना है, ठीक है। हैश देने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपना, अपने जो शॉर्ट वीडियोज का जो हैशटैग है आपको वो हैशटैग आपको यहाँ पे डालना है। चलिए यहाँ पे हैशटैग लगा देते हैं। लगाने के बाद आपको 2-3 ऐसे आपको लगाना है। इस तरह से जो है से आपको क्या करना है, आपको अपने टाइटल में ही आपको हैशटैग का प्रयोग करना है। प्रयोग करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपलोड शॉर्ट वीडियोस पे आपको अभी भी क्लिक नहीं करना है, आपको यहाँ पे विजिबिलिटी पे क्लिक करना है। विजिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अनलिस्टेड पर आपको अपनी शॉर्ट वीडियोस को अपलोड करना है। तो चलिए यहाँ पे अपने अनलिस्टेड पर ही अपलोड करते हैं, ठीक है। अपलोड शॉर्ट पे क्लिक कर देते हैं। अपलोड शॉर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या होगा, ये जो वीडियो है यहाँ पे अपलोडिंग लेना शुरू हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे जो है से अपलोड हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे जो है से अपलोडिंग ले रहा है। यहाँ पर देखिए यहाँ पे जो शॉर्ट वीडियो जो डाउन अपलोडिंग कर रहे थे यहाँ पे अपलोडिंग कंप्लीट हो चुका है। अब, अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है वाई टी एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए यहाँ पे वाई टी स्टूडियो को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है से वाई टी एप्लीकेशन यहाँ पे देखिए ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कंटेंट पे क्लिक करना है, ठीक है। कंटेंट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रील्स पे क्लिक करना है। तो जब आप यहाँ पे रील्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है से अभी आप यहाँ पे अपलोडिंग किए थे वो वीडियो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो चलिए यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे पेंसिल पे, पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आप टाइटल में जो आप डाले थे आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड डिस्क्रिप्शन में ही आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको मोर ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने रील्स का टैग डालना है। तो टैग ऐसा डालना है कि ताकि आपके जो रील्स है वो सर्च लिस्ट में आ जाए, तभी आपकी शॉर्ट वीडियो पर जो व्यूज है वो बिल्कुल नहीं रुकेगा। तो कैसे आपको डालना है, चलिए यहाँ पे डालते हैं। यहाँ पे तो सबसे पहले आपको एक रील्स का एक सबसे पहले ऑप्शंस लगा देना है। लगाने के बाद यहाँ पे लिखना है जिस तरह से जैसे मोबाइल स्पीड कैसे बढ़ाएं, ठीक है, मोबाइल स्पीड कैसे बढ़ाएं, इस तरह से जो है से आपको अपनी टैग्स यहाँ पे आपको 500 वर्ड में आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक चले आना है और आने के बाद यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद जो है से आपको यहाँ पे जो है सेव हो चुका है। आपको क्या करना है, फिर से आपको यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है से ये सारी प्रोसेस जो है से कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे विजिबिलिटी पे क्लिक करना है, ठीक है। विजिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे तब जा कर के जब पूरी सेटअप जो है आप यहाँ पे कंप्लीट करेंगे तभी आप यहाँ से अपनी रील्स को पब्लिक कर सकते हैं।